दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ONGC यानी कि oil and natural gas corporation और HUDCO यानी कि housing and urban development corporation के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है जॉस्ट्स इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें डेढ़ परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, 1130 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जॉस्ट इंजीनियरिंग कंपनी ने जो है स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दो शेयर्स में कन्वर्ट होगा। बेसिकली आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। फाइनली कंपनी ने स्प्लिट को देने की ex date record date announce कर दी है, जो कि फिफ्टींथ ऑफ नवंबर यानी कि 15 नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है tech Mahindra limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है 0.4% के एक छोटे से पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ और 1695 रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। हाँ, एक बड़ी अपडेट और आप लोगों के साथ में शेयर कर देता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा 100% फ्री वाला टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर में स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वहीं मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूँ। आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, इसकी गारंटी मैं खुद लेने को तैयार हूं। तो एक बार चेकआउट जरूर से करिएगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। अगर टेक महिंद्रा के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 15 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे 15 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है फर्स्ट ऑफ नवंबर यानी कि 1 नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है विप्रो लिमिटेड। विप्रो का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.2% के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ में 547 रुपीस पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो विप्रो लिमिटेड ने जो है Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा, आपका एक शेयर दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या सिंपली आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। विप्रो ने अभी तक Bonus को देने की ex date record date announce नहीं करी है, लेकिन काफी सालों बाद Bonus अनाउंसमेंट आया है, तो कहीं ना कहीं जब भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट होएगी, आ जाएगी, अनाउंस हो जाएगी, तब हाइप जरूर से बनती नजर आएगी कंपनी के शेयर के ऊपर पे। तो जरूर से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी I will update you.
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ओबेरॉय रियल्टी लिमिटेड। कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें तीन परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, one thousand nine hundred and eighty nine rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ओबेरॉय रियल्टी ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में डिविडेंड वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम है, बिलो एवरेज है, बट ठीक है, जो अनाउंसमेंट है वो है मैंने कवर कर लिया। इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाद में जैसी अनाउंसमेंट आएगा डेफिनेटली I will update you. अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है I R F C यानी कि Indian railway finance corporation. Last trading session पे I R F C का जो शेयर है ढाई परसेंट की गिरावट करता नजर आया, वन हंड्रेड एंड फोर्टी फोर rupees पे क्लोज हुआ। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो I R F C ने जो है बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है फोर्थ ऑफ नवंबर को, और इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। कंपनी ने डिविडेंड को देने की ex date record date already advance में ही अनाउंस कर दी है, जो कि फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर यानी कि चौदह नवंबर की रखी गई है। तो चार नवंबर के दिन जो भी डिविडेंड अनाउंस होता है, अगर आपको उसका बेनिफिट चाहिए तो आपको I R F C के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि चौदह नवंबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ONGC यानी कि oil and natural gas corporation. ONGC का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में लगभग दो ढाई परसेंट की गिरावट करता नजर आया, टू सेवेंटी सिक्स रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। ONGC की तरफ से काफी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जे एम फाइनेंशियल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप सभी ने जे एम फाइनेंशियल का नाम सुना होगा, इवन इंडियन स्टॉक मार्केट पे भी लिस्टेड है। तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं जे एम फाइनेंशियल कितना ज्यादा जाना माना और कितना ज्यादा वेल रिप्यूटेड है। अब जे एम फाइनेंशियल ने जो है ONGC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीस का दिया है। लगभग टू सेवेंटी सिक्स रुपीस से लेके थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीस तक की एक जो रैली है जे एम फाइनेंशियल एक्सपेक्ट करके चल रहा है ONGC के शेयर के ऊपर में। अब ONGC की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली ONGC काफ़ी स्ट्रांग है। इसके अलावा एक पीएसयू यूनिट होने के चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो भी कंपनी के ऊपर भरपूर मौजूद है। ऑल ओवर अगर आप कंपनी की वैल्यूएशन देखेंगे तो करंट मार्केट प्राइस जहां पे शेयर ट्रेड हो रहा है वहां से अगर आप वैल्यूएशन काउंट करते हैं काफी बढ़िया वैल्यूएशन है, काफी चीप वैल्यूएशन है। करंट मार्केट प्राइस पे अगर आप बाय करते हैं तो भी मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म में आपको काफी मैसिव रिटर्न्स काफी इजीली मिल जाएंगे। और रही बात ये थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के टारगेट की, देखिए इतना छोटा टारगेट तो है नहीं कि आने वाले कुछ दिनों में अचीव हो, एटलीस्ट आपको मिड टर्म तक का टाइम लगेगा, यानी कि मल्टीपल मंथ्स आप पकड़ के चल सकते हैं, चार पांच महीने एटलीस्ट आपको वेट करना होगा, तब जाके तीन सौ पच्चीस रुपये का टारगेट जो है ONGC आपको हिट करता नजर आएगा। At the end of the day ONGC फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ना ही कंपनी ना ही शेयर में कोई प्रॉब्लम है। ज़रूर से ओएनजीसी के शेयर पे आपको अपनी नज़र बना के रखनी चाहिए और हाँ, कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ज़रूर से ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है HUDCO यानी कि housing and urban development corporation. HUDCO का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे तीन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, टू हंड्रेड एंड सेवन रुपीज़ पे क्लोज हुआ। HUDCO की तरफ से काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट आ रही है। बेसिकली यहाँ पे इलारा कैपिटल करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। इलारा कैपिटल ने जो है HUDCO के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाई है और जो टारगेट प्राइस दिया है टू हंड्रेड एंड नाइन्टी सेवन रुपीज़ का दिया है। लगभग टू हंड्रेड एंड सेवन रुपीज़ से लेके टू नाइन्टी सेवन रुपीज़ तक की एक जो रैली है इलारा कैपिटल एक्सपेक्ट करके चल रहा है HUDCO Ltd के शेयर के ऊपर में। अब HUDCO की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली HUDCO भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये भी एक पीएसयू यूनिट है जिसके चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो कंपनी के ऊपर भरपूर मौजूद है। और मज़े की बात तो ये HUDCO की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है ये भी काफ़ी कम है और आने वाले टाइम में आपको काफ़ी रैपिड ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और housing and urban development sector की अगर हम बात करें, देखिए पास्ट में सभी को पता है धीरे धीरे जैसे इंडिया का प्रोग्रेस हो रहा था उसी हिसाब से हाउसिंग एंड अर्बन सेक्टर भी ग्रो कर रहा था। अभी ये जो मूवमेंट है, ग्रोथ है, ये थोड़ी सी ज़्यादा फास्ट होती नजर आई है और नियर फ्यूचर के अंदर आने वाले दो पाँच साल अगर आप पकड़ते हैं तो डेफिनेटली HUDCO जैसी कंपनीज काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेंगी, बिकॉज हाउसिंग मार्केट जो है स्पेसिफिकली काफ़ी तेज़ी से डेवलप होगी और, और ज़्यादा जैसे जैसे इकोनॉमी बढ़ेगी उसी हिसाब से इस सेक्टर के अंदर, इस सेगमेंट के अंदर हमें ग्रोथ आती नजर आएगी। तो आने वाले पाँच साल तो आप मिनिमम पकड़ लीजिए, गोल्डन एरा होगा HUDCO जैसी कंपनीज के लिए। और मैं तो यही सजेस्ट करूंगा, HUDCO पीएसयू यूनिट भी है, कहीं ना कहीं आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी एक हद तक सेफ रहेगा। तो definitely you should choose HUDCO limited. Company और शेयर किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक्चुअल में कंपनी के अंदर इतना पोटेंशियल है, आने वाले पाँच सालों में आपको massive returns, multi bagger returns deliver कर पाए। ज़रूर से HUDCO के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा और हाँ, कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ज़रूर से ऐड करिए। बाकी HUDCO Ltd हो गया, ओएनजीसी हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर इतना ही रखेंगे। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus, Split और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, बिकॉज ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहूंगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।